हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू दा चैनल चलो लर्ण करते हैं और मेरा नाम है मनिशा तो फ्रेंड्स मैं आज आपकी साथ सेयर कर रही हूँ यू के जी मैत का वर्क सीट तो वीडियो मेरा पसंदा तो प्रीज इसे लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बेटन पर ज़रूर प्रेस करें क्योंकि मैं ऐसे ही बच्चो के वीडियो लाती हूँ में आज खड़ करने जारे हूं MAT का वर्क सीट यू के शी के मैत का वर्क सीट थीक है तो देख कि इसमें क्या होता है ? क्याकि अपको बच्चों को पढ़ाना होता है यसे राइट वन टू QR भाइवंड्ड ठीक है वऔन इस तरह से बच्चे का लिखेंगे ? तो one hundred एंड four ठीक है ? एंड four तो इस तरह से आपको बच्चों को बताना है वर्स में लिखने का ղिखने का इस तरह रहा है टूहन्ड proxim PD इस तरह से लिखेंगा बच्चे फिर इसमें आता है right before लिखने के लिए before और after पर मैंने वीडियो बनाया हुआ कि बच्चों को हम कैसे सिखाएंगे after कैसे सिखाएंगे before कैसे सिखाएंगे वो आप मेरे description box में जाके देख सकते हैं मिल जाएगा आपको ठीक है या फिर math for kids है playlist का नाम वहाँ आपको मिल जाएग इसके before में क्या लिखे जब 0 आ जाता है तो वहाँ बच्चे confused होते हैं तो देखी मैंने जैसे अपने बेटे को सिखाया वो मैं आपके साथ trick share कर रही हूँ मैंने बताया है कि जब भी 0 आ लाश्ट में तो तुम्हें before में क्या करना है कि 0 का 9 बना देना है और उसके पहले व बच्चे यह 8 की before में 7 आता है 6 की before में 5 आता है जनरली बच्चे को जब backward counting कराए जाती है तो वहां यह तो बच्चे जाने ही जाते हैं छुटे छुटे जो नंबर होते हैं उसके before में क्या आता है ठीक है अब 1717 है तो यह बच्चे बच्चे जब जानते तो वह इस यह सब आसानी से बता देते हैं कि 1616 आता है लेकिन जीरो जब आता है लास्ट में तो वहां बच्चे घरबर कर देते हैं जो प्रॉबलम थो मेरे बेटे के साथ था तो मैं मैंने उसे ऐसी बताया था ठीक है तो आप यह देखिए कर ट्रिक अपना करके पेर आता है आपको राइट आप्टर तो वठी बच्चे घरब तेंगों भीन सुख है तॉ प्रॉबलम गुश्य बता तो यहीं बताएंगे कि बिट्वीन जब भी आए तो आफटर ही लिख देना फिर है काउंट एंड सरकल इसमें बच्चे को क्या करना है काउंट करना आप ऐसी कलर फुल पिच्चर बना दें और उससे बच्ची क्योंकि जब कलर देखते बच्चे तो बहुती इंट्रेस्ट क टीक फ्लावर कितने है तो इस तरह से बच्ची क्या कर लेंगे सरकल कर लेंगे फिर आप इसी पर एक ओर दे सकते वर्कसी एंड ड़्या वहां था काउंट एंड सरकल यहां मैं ने लिख दिया काउंट यहां लीफ मैंने पत्त बना दिया है तो वन टू थ्री तो बच्ची क्या करेंगे पहले number लिख लेंगे 3 फिर यहां spelling लिख लेंगे 3 उसी तरह 1,2,3,4,5, तो number लिखेंगे 5 फिर spelling लिखेंगे 1,2 तो number लिखेंगे spelling लिखेंगे अब दो चीज दे लिखने के लिए ठीक है तो उससे क्या होगा बचे को spelling भी spelling भी revision होगा और number तो जानते ही है तो यह आप जरूर देखिर picture subtraction आता है picture subtraction में क्या होता है कि बच्चे इसे interest ले करके करेंगे घटाइंगे इसको कैसे घटाइंगे अब इससे four tree है ठीक है तो यहां क्या 4 ट्री है, माइनस 1 है, तो यहां 1 ट्री क्या होगा, कट जाएगा, तो कितां बचा 1, 2, 3 ट्री बचा, यहां बच्चे आराम से लिख लेंगे, 3, तो इसी तरह पहले आप सब्स्ट्रेक्शन जब भी सिखा रहे हैं ना उन्हें, तो पहले पिक्चर के द्वारा पहले पिक्चर बना दे, उसके बाद यह जो बेसिक चीजे यह बहुत आसानी से कर लेंगे, जो बेसिक चीजे यह आसानी से कर लेंगे, इसलिए आप पिक्चर को लेकर कहीं पहले सब्स्ट्रेक्शन सिखा रहे हैं, अब यहां 5 फ्लावर है, 1, 2, 3, 4, 5, इसमें से कितना क सब्स्ट्रेक्शन कर लेंगे, उसके बाद आप उन्हें इस तरह से दे, सब्स्ट्रेक्शन कर लेंगे, इसको आप कैसे सिखाएंगे, तो इसको आप इसी तरह से सिखाएंगे, फोर है, तो 1, 2, 3, 4, फिर 2 है, तो 1, 2, कट गया, तो 1, 2, तो इस तरह से बच्चे करेंगे, तो कि आप एड़ करने के लिए नहीं दिया होगसीट में लेकिन आप एड़ करने के लिए इतर से दे पहले पिकछिर कि त्रू एडिशन दे उसके पहर फिर इस तरह से दे डिशन फिर यूज दा करेक्ट सिंबल देखे इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है ठीके आप देखेंगा मैथ पोर किट्स प्रेलिश्ट का नाम है उसमें आपको सारा जो वीडियो वो मिल जाएगा इसमें सिंबल बच्चे को कैसे समझाएंगे अब सिंबल या तो जैसे 28 है 3030 है तो इसमें कौन सा नुमबर बड़ा है तो ये बड़ा है तो इस तरह से लिखेंगे बच्चे यहां confused यह हो जाते हैं न कि यह जो है वो हम symbol कैसे लगाएं तो generally आप उन्हें इस तरह से trick बता सकते हैं कि देखो यहां पर यहां जो मैंने symbol लगाया यह देखो तो यह बड़ा वाला माउथ कहां जाएगा बड़े नंबर के सामने तो आप उसे इस तरह से बता सकते हैं symbol को रखना ठीक है अब जैसे 52 है 60 60 है तो इधर बड़ा नंबर है तो बड़ा वाला माउथ इस तरफ रहेगा यानि कि इस तरफ रहेगा तो आप इस तरह से बच्चों को बताएं यह भी इस तरह से और अगर 8 आए और यहां भी 8 हो तो यहां पर equal का sign हो जाएगा ठीक है इस तरह से फिर अब है right in ascending order right in ascending order बच्चों को पैसे सिखा सकते हैं अब यह तो बहुत easy वाला है इसमें बच्चे आराम से जान जाएंगे तो ascending order होता है बढ़ती हुए क्रम में ठीक है यानि सबसे चोटा और नंबर हम पहले रखेंगे उसकी ब जब दो नंबर आता है तो इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे हम इसे रखें अब यह तो वह समझ गए पहले अगर उन्हें समझ में नहीं आता तो पहले आप इस तरह जो single number होते हैं उनका ascending order बताएं उसकी बाद फिर double number वाले ascending order बताएं तो इसको हम कैसे सि देखो और नहीं तो बताया उन्हें कि पहले जो फर्स्ट में नंबर लिखा रहा था उन्हें देखो तो जो सबसे कम होगा उसे पहले लिखना है तो जैसे यहां पर वन सबसे कम है तो यहां थ्री है तो वन सबसे कम है यानि वन पहले लिखना है लेकिन यहां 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 और one यहा भी है तो फिर किसे हम पहले रखेंगे तो फिर second वाले number को देखेंगे इन दोनों में say in दोनों में second वाले number को देखेंगे तो इसमें 2 कम है याने कि 12 को पहले लिखेंगे फिर 18 लिखेंगे उसके बाद पर्ष नमबर किसका जादा है तो 2 का जादा है उसके बाद 3 आता है तो 22 फिर 36 और अगर बच्चे इसमें भी कन्फ्यूज हो जाते हैं तो पहले दो नमबर वाले एक साथ और सेंडिंग ओडर में ना दें अलग अलग वाले जैसे मैंने 12 12 18 18 एक साथ दे दिया है 11 नमबर वाले तो यहां वह आप ऐसे ना दे पहले आप 12 दे दे 22 दे 36 दे 48 दे इस तरह से दे ठीक है अब फिर 11 वाले चाहिए 22 वाले दो दो नमबर दे सकते हैं उनका कॉंसेप्ट क्लियर हो जा इसके लिए में बता रही हूं ठीक है इस्टेप बाइस्टेप उन्हें सिखाएं तो यह होगे आपको इस तरह से ही बताना है ठीक है अगर ना समझा है तो फिर से आप डिवाइन करके देख लेना वीडियो को फिर राइट दा नमबर जिसे मैंन प्सक्राइब इसेंडिंग अद्व कारें टार यह सबसे ज़्यादा ओटा है जा जाता है वह पहले आता है ठीक है घडिते हुए क्रम में असेंडिंग अडर नि भरते हुए है इस चोटा पहले सब से बड़ा पहले ठीक है तो आप डिसेंडिंग और भी देड़ीजेगा पिर है write the number in the box, अब जैसे यहाँ पर देखी, यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, two tens and zero ones, ठीक है, अब ones tens बच्चों को समझाना है, तो zero ones है, तो zero पहले लिखाएगा, ठीक है, फिर two tens है न, तो यहाँ पर two tens, यहाँ क्या किजिएगा, यहाँ o four ones दे दीजिएगा, t four tens दे दीज बच्चों को जिसे उन्हें समझ में आए, ठीक है, फिर यह भी आता है, वर्क सीट में, तो आपको इसे भी समझाना है, five tens and two ones, तो two ones है, तो two लिखेंगे, फिर five लिखेंगे, ठीक है, ओके फ्रेंड्स तो यही तक था, आप इसी तरह बच्चों को वर्क सीट तयार करके द बनाते रहती हूं, और six seven class पर भी मैंने वीडियो बनाया है, आप मेरे playlist को जरूर चेक करिएगा, जो कि description box में है, ओके फिर थैंक यू, थैंक्स पर वाचिंग,